लोग कहते हैं जो भगवान श्री राम का नहीं वो किसी काम का नहीं। ऐसा ही कुछ akhilesh yadav के साथ भी होता हुआ नजर आ रहा है। भगवान श्री राम का विरोध करना, अयोध्या जाने से विधायकों को रोकना उनकी पार्टी में फूट का कारण बनता जा रहा है। लगातार सनातन के विरोध की वजह से पार्टी के लोग सपा से दूर होते जा रहे हैं और samajwadi party के akhilesh yadav को कहीं ना कहीं अब डर लगने लगा है उनकी पार्टी और अधिक न टूट जाए, क्योंकि राज्यसभा चुनाव में जिस तरीके से पार्टी टूटी है निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं सपा के लिए एक बड़ा घाटा है और इसे कैसे पूरा किया जा सकेगा, क्या केवल मुस्लिम वोटों की सियासत के जरिए इसे पूरा किया जा सकता है? कानपुर में कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर वो क्या सोचते हैं, सपा का भविष्य किस रूप में देख रहे हैं उन्हें। सर ये बताइए, क्या लगता है आपको जिस तरीके से सपा से लगातार विधायक दूर होकर के जा रहे हैं, क्या वजह लगती है आपको और क्या लगता है सपा क्या स्टैंड कर पाएगी लोकसभा चुनाव में?
देखिए, सभी जितने भी ये सपा के विधायकगण हैं, ये वर्षों से कुंठित हैं। लगातार इनके आत्मसम्मान को कहीं ना कहीं किसी कोने में हिंदुत्व तो सबके बसा है, इसमें कोई दो राय नहीं। यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दौरान हमने पूरे देश में देखा, शायद ही कोई ऐसी आंख हो जो उस नम ना हुई उस समारोह को देखते हुए। ऐसे समय भी अगर जिसके नेता ने वहां जाने को मना करा, वो कब तक इस घुटन में जी पाएगा? वो पराकाष्ठा से ऊपर हो गया। निश्चित तौर पे ये लोग अति हो गई, तभी ये वापस इधर उन्होंने हिंदुत्व की राह, जो उनकी वास्तविक राह है, उसकी ओर बढ़े हैं। और अभी हमको लगता है ये शुरुआत है, इस घुटन की पराकाष्ठा हो चुकी है। और samajwadi party में तो अति हो चुकी है कि जो इन्होंने तुष्टीकरण की राजनीति की पराकाष्ठा पार कर गए हैं, वही अब अंजाम में परिणत हो रहा है, जो उनके लोग अन्य दलों की ओर और स्पेशली भारतीय जनता पार्टी की ओर आकर्षित होकर वापस आ रहे हैं।
ये बताइए कि आपको लगता है कि केवल एक ही मात्र यही कारण है कि सनातन का विरोध या कुछ और कारण भी हो सकते हैं जिसकी वजह से सपा के उनके ही लोग उनसे दूर जा रहे हैं?
विरोध तो कई तरीकों का होता है। अखिलेश जी को यही नहीं पता पता कर पाए आज तक कि हमारे पार्टी के नेता किसके किसके संपर्क में रहते हैं। संपर्क में वही रहता है जिसके विचार अच्छे होंगे, जिसकी विचारधाराएं अच्छी होंगी, वो पार्टी के लोग एक दूसरे पार्टी के संपर्क में रहते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप खुद को भगवान समझ लो। जब खुद को आप भगवान समझोगे तो आपका विवेक, विवेक हट जाएगा। जब विवेक हट जाएगा तो आपके लोग आपसे तुरंत दूर हो जाएंगे, क्योंकि आपका विवेक काम नहीं करेगा। उनका आप उट, उट, उल्टा सीधा भाषण दोगे, आप उल्टा सीधा भाषण देके उनका विवेक जब खत्म ही कर दोगे तो आपके नेता आपसे दूर तो भाग ही जाएंगे। फिर आपके पास बचा क्या है? जब भगवान से आप बढ़ के हो जाओगे तो साफ हो जाओगे। इसी वजह से आप साफ हो गए, क्योंकि सपा हो, इसी वजह से साफ हो गए। तो अब रहा नहीं ना कुछ उनके पास, तो करेंगे क्या? यही उटपटांग बयानबाजी करेंगे ना, राम मंदिर का विरोध करेंगे, कहीं काशी का विरोध करेंगे, कहीं मथुरा का विरोध करेंगे। बताइए ना उन्होंने किया क्या है? आप सोचिए ना, पंद्रह साल दस साल पिताजी रहे सरकार में, आप भी रहे सरकार में, आपने तो कुछ नहीं किया।
आपके अब नेता भी टूट टूट के जा रहे हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता ईमानदारी से सनातन धर्म के लिए काम करता है। आप समझिएगा, जब वो सनातन सनातन धर्म के लिए काम करता है तो उसकी विचार वाणी भी संयम रहती है। इनके विचार वाणी में संयम नहीं, क्योंकि ये है ही नहीं भगवान के। जब भगवान के नहीं रहोगे तो तुम्हारी वाणी में तो दुर्गंध तो आ ही जाएगी। इसी वजह तुम्हारे दुर्गंध से तुम्हारे नेता भी भागने लगे। तुम सनातन को नहीं भगा सकते हो ना, खुद को भगा दोगे, खुद को मिटा दोगे, लेकिन सनातन को कोई नहीं मिटा पाया। और ना इस इस देश में कितने भी आकांक्षा रहे हो, लेकिन किसी सनातन की क्षमता नहीं रही सनातन को मिटा मिटा सके।
साइकिल पर सवारी करके तमाम लोग विधायक बने और अब उनकी अंतरात्मा जाग रही है। अंतरात्मा जाग रही है तो वो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि बीजेपी की ओर जाते हुए दिखाई भी पड़ रहा है। राज्यसभा चुनाव में देखने को, को मिला कि उन्होंने सपा के कैंडिडेट के लिए वोट नहीं किया। छः से सात इस तरीके के विधायक हैं। क्या लगता है सपा की क्या स्थिति होने जा रही है? कि जिस तरीके से स्वामी प्रसाद मौर्य सपा में जब तक रहे वो लगातार सनातन का विरोध करते रहे, उल्टे सीधे बयान देते रहे।
लेकिन जब वो पार्टी से चले गए उसके बाद सपा के लोग सपा को छोड़ करके जा रहे हैं, सपा के तमाम विधायक छोड़ के जा रहे हैं, क्यों?
सपा के भी जितने भी विधायक थे उन्होंने सभी ने विरोध किया कि ये इस कार्यकर्ता जो थे सभी ने विरोध किया कि इनको पार्टी से हटाया जाए, पर किसी भी प्रकार से जो राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जी हैं उन्होंने किसी भी कार्यकर्ता की नहीं सुनी और एक भी बात नहीं मानी, ना ही संगठन के किसी विधायक की सुनी। तो इससे सभी विधायक कुंठित होकर के जब ये चले गए तो उनका किसी का निराधार सब सनातन का ही विरोध चल रहा है। जब सपा सनातन का ही विरोध कर रही है, सबसे बड़ी सनातनी भगवान श्री राम का भव्य मंदिर निर्माण हुआ, कॉरिडोर में बुलाया गया। इसके बाद हमारे विधानसभा अध्यक्ष जो हैं श्री सतीश महाना जी ने सभी विधायकों को एक साथ चलने के लिए, राम अयोध्या चलने के लिए आग्रह किया था। फिर भी akhilesh yadav जी ने बोला था कि हम हमारी पार्टी का कोई विधायक नहीं जाएगा। तो ये कुंठित राजनीति चल रही है। भारतीय जनता पार्टी सभी धर्म, सभी समाज, सभी को एक तरफ से साथ में लेकर के कार्य कर रही है। कोई भी हो, कोई भी योजना हो, जो भी हो, किसी जाति धर्म देखकर नहीं हो रही है, सभी को एक तरफ से साथ सम्मान दिया जा रहा है।
ये केवल सनातन के विरोध का की वजह है या ऐसा लगता है कि लोकसभा चुनाव आ गया, ऐसे में अब राजनीतिक मलाई खाने का वक्त भी आ गया। तमाम ऐसे विधायक हैं जो सपा छोड़ करके जाएंगे तो उनको ऐसा लग रहा है कि उनको लोकसभा का टिकट मिल सकता है और बीजेपी से जीत सकते हैं।
नहीं, ऐसा नहीं है। जो पार्टी में जो लोग आए हैं उन वो वास्तव में सनातनी है। और akhilesh yadav जी और राहुल गांधी जी सनातन का विरोध करते करते, मोदी का विरोध करते करते उन्होंने राष्ट्र का विरोध कर दिया। जहाँ दिल पे सनातन की विरोध की बात आती है और राष्ट्र के विरोध, जहाँ जनता एकजुट होती है। मैं पार्टी विशेष की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन विश्व इस वक्त मोदी को विश्व का गुरु मान रहा है और भारत को एक विश्व गुरु के रूप में दुनिया देख रही है। निश्चित तौर पर है कि भारत एक विश्व गुरु के रूप में दो हज़ार सैंतालीस तक, जैसा जी मोदी जी कह रहे हैं, विकसित भारत बनेगा और आम जनता के बीच में एक मोदी मय और भारत में राममय का भाव प्रकट होगा।
क्योंकि इनकी विचारधाराओं से ये लोग इतना कुंठित हो चुके थे। राम मंदिर तो ये दर्शन करने गए, ये तो आस्था का केंद्र है ना राम मंदिर। राम मंदिर किसी व्यक्ति विशेष का केंद्र नहीं है। जो जाएगा, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, इन लोगों के अंदर एक बहुत बड़ी भावना जागृत हुई राम मंदिर बनने के बाद में कि मोदी जी ने इस देश में जितने कॉरिडोर बनाए हैं सब सनातन के प्रतीक हैं। सनातन के प्रतीक को देखने के लिए लोगों के अंदर लालसा है ही, ये किसी धर्म विशेष का नहीं है कि एक ही धर्म के व्यक्ति वहां जाएगा। तो इन लोगों के अंदर भी एक जागरूकता आई। इन्होंने ये नहीं देखा कि samajwadi party हमको क्या दे रही क्या नहीं दे रही। samajwadi party ने इन लोगों को इतना कुंठित कर दिया, इसी वजह से ये सब दूर भागते चले गए।
चाहे स्वास्थ्य की योजनाएं हो, चाहे उज्ज्वला योजना हो, कोई भी योजना हो, अगर कोई भी कार्य सबसे ज़्यादा पा रहा है तो अगर हिंदू भी पा रहा है तो उतनी बराबरी से मुस्लिम भी पा रहा है। इसलिए इन सभी चीज़ों को देखते हुए अगर हिंदू भी भारतीय जनता पार्टी की ओर आकर्षित हो रहा है तो हम किसी व्यक्ति विशेष का नहीं करेंगे। मुस्लिम समाज भी, मुस्लिम वर्ग भी भारतीय जनता पार्टी की ओर आकर्षित हो रहा है।
देखना यह होगा चाहे विधायक वास्तव में पार्टी छोड़ते हैं या केवल राज्यसभा चुनाव में वोटिंग तक ही इनकी आस्था बदलती है।